हमारे प्रितम प्रधानी स्रीमान नरेंदर मोडीजी से हम अनुरोध करेंगे इस समता मुर्ती का अनावरन सु अवसर पर वे समाज को और दुनिया को संबोधित करें और प्रेरना दें प्रितम स्रीमान नरेंदर मोडीजी ओम असमत गुरुब्यो नमह ओम स्रीमते रामानुजाय नमह कारकम में हमारे साथ उपस्तित तेलंगनागी राजपाल डॉक्टर तमिल साई जी पुझ्य स्री जीयर स्वामी जी केंद्रिय मंत्री मंडल के मेरे सहयोगी स्री जी कर्ष्टर रेडी जी श्रिमान डॉक्टर रामेश्वर्राव जी भागवद विभितियों से संपन्न सभी पुझ्य संतगान देवियों और सज्जनों आज मा सरस्वती की आराधना के पावन पर्व वसंत पंचिबी का सुब अउसर है मा शार्दा की विशेज कुर्पा अउतार स्री रामानुजाचार्य जी की प्रतिमा इस अउसर पर स्थापित हो रही है मैं आप सभी को वसंत पंचिबी की विश्व कामनाय देता हूँ मैं मा सरस्वती से ये प्रार्थना करता हूँ कि जगत गुरु रामानुजाचार्य जी का ज्यान विश्व का पत्ध प्रदर्शन करे साथियों हमारे यहां कहा गया है ध्यान मुलम गुरु मुर्ती अर्थात हमारे गुरु की मुर्ती ही हमारे ध्यान का केंद्र है क्योंकि गुरु के माध्यम से ही हमारे लिए ग्यान प्रगट होता है जो अबोध है हमें उसका बोध होता है अब प्रकट को प्रकट करने की ये प्रेर्णा सुख्ष्म को भी साकार करने का ये संकल्प यही भारत की परंपरा रही है हमने हमेशा उन मुल्यों और विचारों को आकार दिया है जो यूगों यूगों तक मानवता को दिशा दिखा सके है आज एक बार फिर जगत गुरु स्री रामानुजाचार्य जी की इस भव्य विशाल मुर्ति के जरिये भारत मानविय उर्जा और प्रेर्णाओं को मुर्तस रूप दे रहा है रामानुजाचार्य जी की ये प्रतिवा उनके ज्ञान वैराग्य और आदर्शों की प्रतिख है मुझे विश्वास है ये प्रतिवा नकेवर्न आने वाली पीडियों को प्रेणा देगी बलकि भारत की प्राचीन पहचान को भी मजबूत करेगी मैं आप सभी को सभी दे सवास्यों को और पूरे विश्व मैं विश्व मैं फैले रामानुजाचारे जी के सभी अनुयाईयों को इस शूप अवसर पर अनेक अनेक बधाई देता हूँ साथियों अभी मैं एक सो आठ दिव्य देशम मंदिरों के दर्शन करके आ रहा हूँ आलवार संतों ने जिन एक सो आठ दिव्य देशम मंदिरों का दर्शन पूरे भारत में ब्रह्मन करके किया था कुछ वैसा ही सोभाग्य मुझे आज स्री रामानुजाचारे जी की कुर्पा से यहीं मिल गया मानवता के कल्यान का जो यग्य उन्होंने ग्यारवी शतब्दी में शुरू किया था वही संकल्प यहां बारा दिनों तक बिभिन अनुस्ठानों में दोहराया जा रहा है पुझ्य स्री जीर स्वामी जी के स्ने से आज विश्वक सेन इस्टी यग्य की पुर्णा होती में सामील होना का सवभाव्य भी मुझे मिला है मैं इसके लिए पुझ्य जीर स्वामी जी का विशेश रुप से आभार प्रगड करता हूँ उन्होंने मुझे बताया है कि विश्वक सेन इस्टी यग्य संकल्पों और लक्षों की पूर्ती का यग्य है मैं इस यग्य के संकल्प को देश के अमरित संकल्पों की सिद्धी के लिए नत मस्तक हो करके समर्पित करता हूँ इस यग्य का फल मैं अपने 130 करोर देश वासियों के सपनों की पूर्ती के लिए अर्पित करता हूँ साथियों दुनिया की अधिकाउं सब्यताओं में अधिकाउं सदर्शनों में किसी विचार को या तो स्विकार किया गया है या फिर उसका खंडन किया गया है लेकिन भारत एक ऐसा देश है जिसके मनिश्यों ने ज्ञान को खंडन, मंडन स्विकृती, अस्विकृती इससे उपर ही उठा करके देखा स्वयम उससे उपर उठे दिव्यतरष्टी से उस विवात को देखा हमारे यहां अधवाइद भी है और द्वाइद भी है और इन द्वाइद अधवाइद को समाहित करते हुए स्री रामानुजाचारे जी का विशिष्टाद भाइत भी हमारे लिए पहरना है रामानुजाचारे जी के ज्यान की एक अलग भव्यता है साधान द्रस्टी से जो विचार परस पर विरोधाबासी लगते हैं रामानुजाचारे जी उन्हें बड़ी सहस्ता से एक सुत्र में पिरोधेते हैं उनके ज्यान से उनकी व्याख्या से सामान्य से सामान्य मानवी भी उससे जुड़ जाता है आप देखिए एक और रामानुजाचारे जी के भाष्यों में ज्यान की पराकाष्टा है तो दूसरी और वे भक्ति मार्क के जनक भी है एक और वो सम्रुद्ध सन्यास परंपरा के संत भी है और दूसरी और गीता भाष्य में कर्म के महत्व को भी अत्यन्त उत्तम गुरुप में प्रस्तुत करते हैं वो खुद भी अपना पूरा जीवन कर्म के लिए समर्पित करते रहे रामानुजाचार्य जी ने संस्कृत ग्रंथों की भी रचना की और तमिल भाषा को भी भक्ती मार्ग में उतना ही महत्व दिया आज भी रामानुज परंपरा के मंदिरों में थिरुप्पावाई थिरुप्पावाई के पाट के बिना शायद ही कोई अनुष्ठान पूरा होता हो साथियों आज जब दुनिया में सामाजिक सुधारों की बात होती है प्रगतिशिल्टा की बात होती है तो माना जाता है कि सुधार जड़ों से दूर जाकर ही होगा लेकिन जब हम रामानुजाचारे जी को देखते हैं तो हमें एहसास होता है कि प्रगतिशिल्टा और प्राचिन्ता में कोई विरोद नहीं है ये जरूरी नहीं है कि सुधार के लिए अपनी जड़ों से दूर जाना पड़े बलकि जरूरी ये है कि हम अपनी असली जड़ों से जूड़े अपनी वास्तविक सक्ती से परिचित हो आज से एक हजार साल पहले तो रूडियों का दबाव अंदविश्वास का दबाव कलपना के भार कितना जादा रहा होगा लेकिन रामानुजाचारे जी ने समाज में सुधार के लिए समाज को भारत के असली विचार से परिचित करवाया उन्होंने दलीतों पिछणों को गले लगाया उस समय जिन जातियों को लेकर कुछ और भावना थी उन जातियों को उन्होंने विशे सम्मान दिया यादवगीरी पर उन्होंने नारायन मंदीर बनवाया जिसमें दलीतों को दर्शन पूजन का अधिकार दिया रामानुजाचारे जी ने बताया कि धर्म कहता है न जाति ही न जाति ही कारणम लोके गुणाहा कल्यान हे तव अर्थात संसार में जाति से नहीं गुणों से कल्यान होता है रामानुजाचारे जी के गुरु स्री महापुर्ण जी ने एक बार दूसरी जाति के अपने एक मित्र का अंतिम संसकार किया था उस समय रामानुजाचारे जी ने लोगों को भगवान स्री राम की याद दिलाई थी उन्होंने कहा कि अगर भगवान राम अपने हाथों से जटायू का अंतिम संसकार कर सकते हैं तो फिर बेदभाव वाली सोज का अधार धर्म कैसे हो सकता है ये अपने आप में बहुत बड़ा संदेश है साथ क्यों हमारी संस्कृति की ये विशेशता रही है कि सुधार के लिए हमारे समाद के भीतर से ही लोग निकलते हैं यूगों से देखते आईए समाज में जब भी कुछ बुराई के तत्व फैलने लगते हैं कोई न कोई महापुरुष्वा अमारी ही बीच में से पैदा होता है और ये हजारों वर्षों का अनुभव है कि ऐसे सुधारकों को हमेशां उनके कालखन में साय स्विकृति मिली हो या न मिली हो चुनोतिया रही हो या न रही हो संकट जेलने पड़े हो या न पड़े हो तिरोध भी सहना पड़ा हो लेकिन उस विचार में उस तत्र में उतनी ताकत रहती थी उनका conviction इतना जबर्जस होता था कि वो समाज की बुराईयों के खिलाब लड़ने के लिए अपनी पूरी सक्ति लगा देते थे लेकिन जब समाज इसे समझ पाता है तो जिसका कभी विरोध होता है उसको स्विक्रूती भी उतनी तेजी से मिलती है सम्मान और आदर भी उतना ही मिलता है यह इस बात का सबूत है कि बुराईयों के पक्ष में कूरितियों के पक्ष में अंदविश्वात के पक्ष में इन जनरल हमारे समाज में सोशल सैंक्षन नहीं होता है जो बुराई से लड़ते हैं जो समाज को सुधारते हैं हमारे हाँ उने ही मान और सम्मान मिलता है भाईयों और बेनों आप सब लोग रामानुजाचारीजी के जीवन के विभिन्न आयामों से परिचित है वो समाज को सही दिशा देने के लिए अध्यात्म के संदेशों का भी प्रयोग करते थे और व्यावारिक जीवन का भी जाती के नाम पर जिनके साथ बेदवा होता था रामानुजाचारीजी ने उन्हें नाम दिया थिरुकल्थार यानि लक्ष्मी जी के कुल में जन्मन लेने वाला स्रीकुल या देवी या जन्म वो स्नान करके आते समाए अपने शिष्य दनुर्दास के कंदे पर हाथ रख कर आते थे ऐसा करके रामानुजाचारीजी छुवा छुद की बुराई को मिटाने का संकेत दे थे यही वज़े थी कि बाबा साब आम्बेड कर बाबा साब आम्बेड कर जैसे समांता के आधुनिक नायक भी रामानुजाचार्य जी की भरपूर प्रसौंसा करते थे और समाज को भी कहते थे कि अगर सीखना है तो रामानुजाचार्य जी की सिख्षा से सिखो और इसलिए आज रामानुजाचार्य जी की विशाल मूर्ती Statue of Equality इसके रूप में समान ताका संदेश दे रही है इसी संदेश को लेकर आज देश सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास और सबका प्रयास के मंत्र के साथ अपने नए बविश्य की नीव रख रहा है विकास हो सबका हो मिना बेदभाव हो सामाजिक न्याए सबको मिले मिना बेदभाव मिले जिने सदियों तक प्रताडित किया गया वो पूरी गरिमा के साथ विकास के भागिदार बने इसके लिए आज का बदलता हुआ भारत एक जुट प्रयास कर रहा है आज सरकार जो योजना ये चला रही है उनका बहुत बड़ा लाब हमारे दलीत पिछडे भाई बेहनों को हो रहा है चाहे पक्के घर देना हो या फिर उजवला का मुप्त कनेक्शन गैस कनेक्शन चाहे पांच लाख रुपिये तक मुप्त इलाज की सुविदा हो या फिर बिजली का मुप्त कनेक्शन चाहे जनधन बैंक खाते खोलना हो या फिर स्वच्छ भारत अभ्यान के तहर करोडों सोचालों का निर्मान करना हो ऐसी योजनाओं ने बलीत, पिछडे, गरीब, शोसीत, वंचीत सभी का भला किया है, बिना भेदवाव सबको ससक्त किया है साथियों, रामानुजा चारे जी कहते थे उरिये गल्लुकुल, बेड़ मिले अर्थात, सभी जीव समान है वो ब्रह्मा और जीव की एक्ता की बात ही करके रुकते थे था नहीं थे वो वेदांत के इस सुत्र को स्वयम भी जीते थे उनके लिए स्वयम में और दूसरों में कोई भेद नहीं था यहां तक की उन्हें अपने कल्यार से जादा जीव के कल्यार की चिंता थी उनके गुरु ने कितने ही प्रयासों के बात जब उन्हें ग्यान दिया तो उसे गुप्त रखने के लिए कहा क्योंकि वो गुरु मंत्र उनके कल्यार का मंत्र था उन्होंने साधना की थी तपस्या की थी जीवन समर्पित किया था और इसलिए ये गुरु मंत्र मिला था। लेकिन रामानिचा चाहरी जी की सोच अलग थी। यानि मैं अकेला नर्क जाओं तो भी कोई बात नहीं लेकिन बाकी सबका कल्यान होना चाहिए। इसके बाद उन्होंने मंदिर के सीखर पर चड़कर हर नारी को वो मंत्र सुनाया। जो उनके गुरु ने उने उनके कल्यान के लिए दिया था। समानता का ऐसा अमरत रामानुजाचारी जी जैसा कोई महापुरुसी निकाल सकता था। जितने वेद वेदांत का वास्तविक दर्शन किया हो। साथियों रामानुजाचारी जी भारत की एकता भारत की अखंडता का भी एक प्रदीप्त प्रेना है। उनका जन्म दक्षिण में हुआ। लेकिन उनका प्रभाव दक्षिण से उत्तर और पूरब से पस्चिमतान पूरे भारत पर है। अन्नमाचारी जी ने तेलूगु में उनकी प्रसंसा की है। कनकदास जी ने कननर भासा में रामानुजाचारे जी की महिमागाई है। गुजरात और राजस्तान में अगर आप जाएंगे तो वहां भी अनेक संतों के उपदेशों में रामानुजाचारे जी के विचारों की सुगंद में मैसूस होती है। और उत्तर में रामानुजाचारे जी के जीवन में रामानुजाचारे जी के जीवन में हम ये देख सकते हैं। इसी आध्यात्मिक चेतना ने गुलामी के सैंकडों वर्सों के कालखन में भारत की चेतना को जागरत रखा था। साथ क्यों ये भी एक सुखत संयोग है। स्री रामानुजाचारे जी पर ये समारों उसी समय में हो रहा है जब देश अपनी आजादी के 75 साल मना रहा है। आजादी के अमृत महोटों में हम स्वाधिनता संगराम के इतिहास को याद कर रहा हैं। आज देश अपने स्वाधिनता सेनानियों को कृतग्य सरधांज listening दे रहा है। अपने इतिहास से हम अपने भविशे के लिए प्रेणा ले रहे हैं, उर्जा ले रहे हैं। इसलिए अम्रित महोत्षव का या आयोजन आजादी की लडाई के साथ साथ हजारों सालों की भारत की विरासत को भी समेटे हुए हैं। हम जानते हैं भारत का स्वाधिंता संगराम केवल अपनी सत्ता और अपने अधिकारों की लडाई भर नहीं था। इस लडाई में एक तरफ अपनी वैशिक मान सिकता थी तो दूसरी तरफ जी और जीने दो का विचार था। इसमें एक और ये नसलियस रेष्टता और भवतिक वाध का जुन्मात था तो दूसरी और मानवता और अध्यात्म में आस्था था। और इस लडाई में भारत विजय हुआ। भारत की परंपरा विजय हुई। भारत के स्वाधिन्ता संग्राम में समांता, मानवता और अध्यात्म की वो उर्जा भी लगी थी जो भारत को रामानुजाचारी जी जैसे संतों से मिली थी। क्या हम गांधी जी के बीना अपने स्वाधिन्ता संग्राम की कल्पना कर सकते हैं। और क्या हम अहिंसा और सत्य जैसे आदर्सों के बिना गांधी जी की कल्पना कर सकते हैं। आज भी गांधी जी का नाम आते ही वश्ण वजन तो तेनेर कईये ये धून हमारे अंतर मन में बजने लगती है। इसके रचेईता नर्सी मेता जी रामा नुजा चारी जी की भक्ती परंपरा के ही मान संत थे। इसलिए हमारी आजादी की लड़ाई को जिस तना हमारी आध्धात्मिक चेतना उर्जा दे रही थी। वही उर्जा आज आजी के 75 साल में हमारे अमृत संकल्पों को भी मिलनी चाहिए। और आज जब मैं भाग्य नगर में हूँ, हैद्राबाद में हूँ, तो सरदार पटेल जी का विशेश उलेख जरूर करूँगा। वैसे किसंद रेडी जी ने अपने वक्तवेब्य पड़ा विस्तार से उसके लिए कहा, भाग्य नगर का कौन ऐसा भाग्य साली होगा, कौन ऐसा हैद्राबादी होगा, जो सरदार पटेल की दिर्ग दर्ष्टी, सरदार पटेल का सामर्थ और हैद्राबाद के आन, बान, सान के लिए सरदार साब की कुट्णिति को न जानता हो। आज देश में एक और सरदार साब की स्टेच्य आफ यूनिटी एक्ता की सपत दोहरा रही है, तो रामनुजाचारी जी की स्टेच्य आफ इक्वालिटी समानता का संदेश दे रही है। यही एक राष्ट के रुपे भारत की चीर पुरातन विशेस्ता है। हमारी एक्ता सत्ता या सक्ती की बुनियाद पर नहीं खड़ी होती। हमारी एक्ता समानता और समादर इस सुत्र से सुजित होती है। और सात्यों, आज जब मैं तेलंगना में हूँ, तो इस बात का जिक्र भी जरूर करूँगा, कि कैसे तेलूगू कल्चर ने भारत की विविदता को शसक्त किया है। तेलूगू कल्चर की जड़ों का विस्तार सद्यों में फैला हुआ है। अनेक महान राजा, रानिया इसके द्वजवाहक रहे हैं। सात्वाहन हो, काकातिया हो या विजे नगर सामराज्य सभी ने तेलूगू संस्कृति की पताका को बुलंद किया। महान कभियों ने तेलूगू संस्कृति को समर्द किया है। पिछले वर्षी तेलांग नामे स्थित तेरवी सतार्दी के काकातिया रुद्रेश्वर रामाप्पा मंदिर को विनेश को विश्व दरोहर स्थल गोशित किया गया है। वर्ल्ड टूरिजम और्गनेशन ने पोचम पल्दी को भी भारत के सबसे बहतरीन टूरिजम विलेज का दरजा दिया है। पोचम पल्दी की महिलाओं का हुनर, पोचम पल्दी साडियां के रूप में विश्व विख्यात है। ये वो संस्कृति है जिसने हमें हमेशा सद्भाव, भाईचारा और नारी शक्ति का सम्मान करना सिखाया है। तेलू कुछ संस्कृति की इस गवरवसाली परंपरा को, आज तेलू कुछ फिल्म इंडिस्ट्री भी पुरे आन बान सांद से आगे बढ़ा रही है। तेलू कुछ सिनेमा का दाइरा सिर्फ उतना ही नहीं है जहां तेलू कुछ बोली जाती है। इसका विस्तार पूरे विश्व में है। सिल्वर स्क्रिन से लेकर OTT प्लेटफॉर्म्स तक इस क्रियेटिविटी की तर्चा चाही हुई है। भारत के भार भी खुब प्रसंसा हो रही है। तेलू कुछ भाषी लोगों का अपनी कला और अपनी संस्कृति के प्रती ये समर्पन सभी के लिए प्रेणा समान है। साथियों आजादी के 75 वे वर्ष में इस अमरित कान में स्री रामानुजा चारेजी की ये प्रतिमा प्रतेक देश्वासी को निरंतर प्रेणित करीगी। मुझे पूरा भरोसा है आजादी के अमरित कान में हम उन कूरुतियों को भी पूरी तरह समाप्त कर पाएंगे जिने खत्व करने के लिए स्री रामानुजा चारेजी ने समाप को जागरत किया था। इसी भाव के साथ पुझ्य स्वामी जी का आदर पूर्वक दन्यवात करते हुए इस पवित्र आउसर में हिस्सेदार बनने के लिए आपने मुझे आउसर दिया, मैं आपका बहुत आभारी हूँ, विश्व भर में फैले हुए प्रभू रामानुजा चारेजी के विचार से प्रभावित प्रेरित हर किसी को मैं अनेक अनेक शुब कामनाई देता हूँ, मेरी बाणी को विराम देता हूँ, आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद